साथियों, जय जवान, जय किसान, मैं आपका रवि आजाद। साथियों, बीजेपी के दो ही काम है, सरकारी संस्थाओं को बेचना या उनको शिफ्ट करना या उनको मर्ज करना। और एक ऐसा ही जनविरोधी और हरियाणा विरोधी फैसला सरकार ने करते हुए हिसार में सौगात के रूप में जिसको माना जाता था, चौधरी देवीलाल की स्मृति में स्थापित हुए दूरदर्शन केंद्र को हिसार से चंडीगढ़ शिफ्ट करने का आदेश सरकार ने 29 दिसंबर 2022 को दिया। और सरकार ने इस चिट्ठी में कहा कि अगले 15 दिन में हिसार के दूरदर्शन केंद्र को हिसार से चंडीगढ़ शिफ्ट किया जाएगा, यानी कि हिसार का दूरदर्शन केंद्र बंद। 40 पक्के और 30 कच्चे कर्मचारी, उनके रोजगार पे भी संकट आ चुका है। और जो सबसे बड़ी बात है साथियों, सबसे बड़ी बात, किसानों के मसीहा चौधरी देवीलाल की स्मृति में इस दूरदर्शन केंद्र की स्थापना हुई। हरियाणा की संस्कृति को अलग पहचान मिली, मौसम की जानकारी किसानों को मिलती थी, आम जनता को मिलती थी, कृषि विशेषज्ञ अपनी बात रखते थे, रागनियों के कार्यक्रम होते थे, हरियाणवी संस्कृति को बढ़ावा मिलता था, अलग अलग खेती की जानकारियां दी जाती थी अलग अलग विशेषज्ञों द्वारा खेती से लेकर के पशुपालन तक, और बहुत सारे कलाकारों को अपनी प्रतिभा दिखाने का और हरियाणा की संस्कृति को आगे बढ़ाने का और किसानों के लिए ये केंद्र बहुत लाभकारी साबित हो रहा था। लेकिन सरकार को ये सहन नहीं हुआ, क्योंकि सरकार पूरी तरह से संस्कृति के खिलाफ है, हरियाणा के खिलाफ है, किसान के खिलाफ है, कलाकार के खिलाफ है। और सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया। पिछले एक हफ्ते से लगातार वहां पर कर्मचारी और उनके साथ दूसरे संगठनों के नेता उस दूरदर्शन केंद्र के ऊपर धरना दे रहे हैं उसको बचाने के लिए। और साथियों, सरकार ने आदेश दिया था ताले मारने का कि अपने घर बैठे कर्मचारी जाकर के, लेकिन जो धरना लगा हुआ ताला नहीं मारने दिया गया है। मेरी सभी कलाकार साथियों से, सभी संगठनों से, नौजवान साथियों से, किसान भाइयों से भी अपील है कि एक सौगात के रूप में दूरदर्शन केंद्र आपको मिला, इसको बचाने के लिए आगे आए, सरकार के खिलाफ आवाज बुलंद करें। और हम सरकार को भी ये चेतावनी देना चाहते हैं कि दूरदर्शन केंद्र को वो स्थापित ना करे, अन्यथा गंभीर अंजाम भुगतने पड़ेंगे। इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय।